सब्सक्राइब कीजिए ब्रिस एस्पेशल को और दवाईए इस बेल आइकन को ताकि ऐसे ही ग्यान बर्धक बीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके ब्रिसब रासी वालों का आजी का रासी फल यानी की 15 जुलाई 2020 का रासी फल तो नमसकार मित्रों आईए आजी के बेडियो की सुरुआत करते हैं शबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 15 जुलाई 2020 के पंचांग के बारे में 15 जुलाई तिथी है दसमी नक्षत्र है भरनी पक्ष है क्रिस्न पक्ष और दिन है बुद्ध बार आजी के दिन सुर्य उदे हो रहा है पंच बजी के 33 मिनट में सुर्यास्त है साथ बजी के 20 मिनट में रितू है वर्सा और आजी का दिन काल है तेरह घंटे 47 मिनट 18 सिकेंड का महिना है स्राबन और आजी के दिन सुभ समय नहीं है असुभ समय सुरू होता है 11 बज के 69 मिनट एम से 12 बज के 54 मिनट पी एम तक और राहु काल सुरू होता है 12 बज के 26 मिनट पी एम से 2 बज के 10 मिनट पी एम तक और दिसा सूल है उत्तर दिसा की और तो ये था आजी का पंचांग इस वीडियो के लाश्ट में आपके आज के दिन का सुभ रंग, सुभ अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें, सुने और आज माने का प्रयास करें लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनें सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके स्वास्त के बारे में मित्रों स्वास्त के दृष्टी कौन से आज का दिन आपके लिए बहुत ज्यादा बहतर और शांदार रहेगा आज के दिन आपके बोड़ी में उर्जा का अस्तर बहुत ज्यादा उंचा रहेगा और इस वज़ह से आपके श्वास्त में कहीं कोई पड़ेशानी, कहीं कोई समस्या नहीं होगा वैसे अगर आपके धन संपती की ओर देखा जाए तो पैसों के द्रिष्टी कोन से आपका शमय सामानी रहेगा आज के दिन पॉसिबल है कि आपका भाई बहन या आपके माता पिता धन संपती के मामले में आपकी सहायता करेंगे और उन लोगों के शहायता से आपको पैसों की ज्यादा परेशानी नहीं होगी लेकिन थोड़ी बहुत परेशानी का सामना आपको करना पड़ेगा इसके बाद है आपका घर पड़िवार मित्रों घर पड़िवार के दृष्टी कौन से आपका शमय शामालने से थोरा सा नीचे है आज के दिन अपने घर पड़िवार में आप सभी लोगों के शाथ अपने शंबंध को मजबूत करने का प्रयास करें क्योंकि हो सकता है आज के दिन आपके घर पड़िवार में किसी ब्यक्ती के शाथ आपका शंबंध कमजोर हो जाए इसके बाद है आपका प्रेम शंबंध तो प्रेम शंबंध के दृष्टी कोन से आपका शमय अच्छा नहीं बीतने वाला है आज के दिन हो सकता है तो किसी और ब्यक्ती के वजह से आपका प्रेम शंबंध खराब हो जाएगा किसी और ब्यक्ती के वजह से आप दोनों के बीच में नोक जोक हो जाएगा बहस हो जाएगा लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आज के दिन आपका प्रेम शंबंध अच्छा रहे आपके प्रेम शंबंध में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं हो तो आज के दिन किसी और ब्यक्ती को अपने प्रेम शंबंध में आप बिलकुल भी न आने दें इसके बाद है आपका कामकाज मित्रों कामकाज के दृष्टी कोन से आपका उश्चम है अच्छा भी तने वाला है आज के दिन आपके कामकाज में आपके काड़े छित्र में आपकी तरक्की बहुत ज्यादा होगी और आपका काड़े छित्र और ज्यादा बेहतर और ज्याद आजी के दिन आपके लिए भाग्य साली अंक है दो यनी की टू आजी के दिन आपके लिए सुभ रंग है पाड़ दरसी और गुलाबी इसके बाद बात करते हैं कि आजी के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका समय बहतर और शानदार होगा वित्रों उपाई बहुत ही ज्यादा शा माननी है आजी के दिन आप अशनान ध्यान करने के बाद भगबान स्री गनेश की पूजा करें पूरे मन से पूरे आस्था से पूरे एकाग्रता के शाथ अगर आप ऐसा करते हैं तो आजी के दिन आपका समय सानदार हो जाएगा और क कहीं कोई पड़े शानी कहीं कोई शमस्या नहीं होगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को आप हर जग सेर कर दें धन्यवाद